सामने आया है, जहां पर अब तक प्रदेश में एक करोड़ छिहत्तर लाख अट्ठानवे हजार सात सौ तैंतीस परिवार लाभान्वित हुए हैं, जबकि सात करोड़ चौवन लाख आठ हजार चार सौ छियालीस गारंटी कार्ड वितरित किए गए हैं। गैस सिलेंडर योजना में चौवन लाख से ज्यादा रजिस्ट्रेशन, निःशुल्क बिजली योजना में बानवे लाख से ज्यादा रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं। कृषि बिजली योजना में ग्यारह लाख से ज्यादा रजिस्ट्रेशन, तो वहीं फूड पैकेट योजना में एक करोड़ तीन लाख पिचासी हजार चार सौ पैंतीस रजिस्ट्रेशन अब तक किए जा चुके हैं। मनरेगा योजना में छियासठ लाख से अधिक रजिस्ट्रेशन, शहरी रोजगार गारंटी योजना में चार लाख से अधिक रजिस्ट्रेशन किए जा चुके हैं। वहीं पेंशन योजना में इक्यावन लाख से अधिक रजिस्ट्रेशन किए गए हैं और पशु बीमा योजना में एक करोड़ छह लाख बानवे हजार सात सौ छब्बीस रजिस्ट्रेशन किए हैं। और चिरंजीवी योजना की बात करें तो उसमें एक करोड़ तीस लाख सत्तानवे हजार छह सौ पैंतीस रजिस्ट्रेशन और दुर्घटना बीमा योजना में भी एक करोड़ तीस लाख सत्तानवे हजार छह सौ पैंतीस रजिस्ट्रेशन अब तक किए जा चुके हैं। वहीं महंगाई राहत कैंप को लेकर सीएम गहलोत ने ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा है कि ये ऐतिहासिक आंकड़े महंगाई के विरुद्ध जारी लड़ाई में एक बड़ी उपलब्धि है। जिन लोगों ने अब तक पंजीकरण नहीं करवाया है, मैं उनसे अपील करता हूं कि कैंप जाकर जल्द पंजीकरण करवाएं। महंगाई राहत कैंप को लेकर सीएम ashok gehlot का ट्वीट आया है। उन्होंने कहा कि ये ऐतिहासिक आंकड़े हैं, महंगाई के खिलाफ ये जारी लड़ाई है, इसमें एक बड़ी उपलब्धि हासिल की गई है और साथ ही साथ लोगों से अपील की गई है। सीएम ashok gehlot ने ट्वीट करके इसकी जानकारी दी। साथ ही उन्होंने लोगों से अपील की है कि वो पंजीकरण करवाएं और कैंप में जल्दी जाकर जो है पंजीकरण करवाएं। वहीं अगली खबर जो है जैसलमेर से आ रही है, जहां पर केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत का जैसलमेर दौरा है। बारह बजे सर्किट हाउस में जनसुनवाई करेंगे गजेंद्र सिंह शेखावत। सर्किट हाउस में मीडिया से भी मुखातिब हो सकते हैं और शाम साढ़े छह बजे प्रबुद्धजन सम्मेलन में भी शामिल होंगे। बीजेपी नेताओं और कार्यकर्ताओं से मुलाकात करेंगे। जैसलमेर में केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत आज बारह बजे सर्किट हाउस में जनसुनवाई करेंगे और साथ ही साथ मीडिया से भी रूबरू करेंगे।
जैसलमेर में आज केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत का दौरा है। आज बारह बजे सर्किट हाउस में जनसुनवाई करेंगे, तो वहीं मीडिया से भी सर्किट हाउस में रूबरू हो सकते हैं और साथ ही शाम साढ़े छह बजे प्रबुद्धजन सम्मेलन को में भी शामिल होंगे। चलिए फटाफट अंदाज में खबरों को देख लेते हैं। बी जे पी प्रदेश अध्यक्ष सी पी जोशी की टीम की घोषणा की।